हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग जो भी चैनल पर नए हैं पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर पुराने व्यूवर्स हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग भी इस चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी लोगों को बता दें कि CTET 2021 खत्म हो गया है और CTET 2022 का नोटिफिकेशन जल्दी आने वाला है। ऐसे में जो है Byju's आप सभी लोगों के लिए लेकर आया CTET 2022 का FOUNDATION COURSE बैच थ्री 19 फरवरी 2022 से 31 जुलाई 2022 तक ये बैच चलेगा और हिंदी लैंग्वेज में आपकी बैच रहेगी। इसमें आपको मिलेगा क्या क्या आप देख लीजिए। इसमें लिखा है 170 से ज़्यादा आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, पीडीएफ मिलेगी आपको हर एक टॉपिक्स की, साथ साथ आपको क्विजेज बेस ऑल टॉपिक्स आपको मिलेगा, साथ ही साथ आपको 10 से ज़्यादा मॉक टेस्ट मिलेगा और टेस्ट सीरीज भी इसमें आपको शामिल होगी। आपको अगर ये बैच लेना तो आपको एक कोड यूज करना होगा टी एच थर्टी। अगर आप ये कोड यूज करते हो टी एच थर्टी तो आपको थर्टी परसेंट की डिस्काउंट मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आज ही जाकर इसको ज्वाइन कर लीजिए। सबसे पहली जो अपडेट आई है वो UP स्कॉलर्शिप को लेकर के आई है और 3 मार्च यानी आज की ही न्यूज़पेपर में अपडेट आई है कि विद्यार्थियों की शुल्क भरपाई ना होने पर जिम्मेदार होंगे संस्थान। ये बिल्कुल सही चीज़ है और ये कदम भी बहुत अच्छा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है संस्थान और कॉलेजों की मनमानी की वजह से बहुत सारे छात्रों की UP स्कॉलर्शिप रह जाती है। जो छात्र पात्र होते हैं उनका भी डाटा वेरीफाई नहीं होता है या उनका भी डाटा फॉरवर्ड नहीं किया जाता। इसको लेकर के एक सख्त कदम उठाया जा रहा है। क्या है अपडेट उसको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है कि छात्रवृत्ति और शुल्क भरपाई से विद्यार्थियों के वंचित रहने पर विश्वविद्यालयों और संस्थानों की जवाबदेही भी तय होगी। प्रवेश, परीक्षा फल और डाटा फॉरवर्ड करने में देरी के लिए भी जिम्मेदार माने जाएंगे। इन मामले में दोषी मिले विश्वविद्यालय और संस्थानों के खिलाफ कार्रवाई के साथ विद्यार्थियों को हुए नुकसान की भरपाई भी उनसे की जाएगी। प्रदेश में अनुसूचित जाति व जनजाति के विद्यार्थियों के अभिभावक की सालाना आय ढाई लाख रुपए तक और अन्य वर्गों के विद्यार्थियों के अभिभावक की सालाना आय दो लाख रुपए तक होने पर इनको इस योजना का लाभ दिया जाता है। इसके तहत हर साल करीब पचास लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति के साथ शुल्क भरपाई की जाती है। अक्सर देखने में आया है कि तमाम विद्यार्थी योजना का लाभ लेने से वंचित रह जाते हैं। इसमें मुख्य वजह समय से प्रवेश न होना, परीक्षा फल जारी होने में देरी या डाटा का समय से फॉरवर्ड न करना होता है। चालू सत्र में भी इन कारणों से चलते योजना के तहत भुगतान तीन अलग अलग चरणों में पूरा हो पाएगा। स्थिति यह है कि तमाम पाठ्यक्रमों का रिजल्ट तो फरवरी में जारी किया गया है। इस समस्या से निपटने के लिए समाज कल्याण विभाग कड़े नियम बनाने में जा रही है। इसमें विश्वविद्यालयों और संस्थानों के छात्रवृत्ति पोर्टल पर मास्टर डाटा में शामिल होने का यह अनिवार्य शर्त होगी कि वे अपना प्रवेश और परीक्षा का कार्यक्रम तय करते वक्त छात्रवृत्ति व शुल्क प्रतिपूर्ति योजना की समय सारणी को ध्यान में रखेंगे। परीक्षा फल भी शामिल समय से देंगे, जिससे पात्र विद्यार्थी समय से योजना के तहत आवेदन कर सकें। वहीं उनका डाटा भी संस्थान व विश्वविद्यालय स्तर से निर्धारित समय सीमा के भीतर अग्रसारित हो सके। ये काफी अच्छी जो है पहल है कि अगर कोई भी छात्र जो पात्र होता है और उसको नहीं मिलती है, या कोई भी कॉलेज कोई भी विश्वविद्यालय अपना time table UP scholarship date के बाद की कोई तारीख रखता है, यानी समय से रिजल्ट ना आना, समय से परीक्षा ना करवाना, समय से फॉरवर्ड ना करवाना, अगर ऐसी कोई लापरवाही किसी भी विश्वविद्यालय और कॉलेज से होती है तो उसका जवाबदेही वो खुद होगा और ऐसी स्थिति में जो है छात्रों की शुल्क भरपाई उन्हीं से किया जाएगा। ठीक है, ये सारी चीजें यहाँ पर बता दी गई हैं और काफी अच्छी अपडेट ये है। इस अपडेट के बारे में आप लोग क्या कहते हैं वो आप कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए वहीं पर हम बात कर लेते हैं, ये हमारी अगली अपडेट है। बीएड तीसरे सेमेस्टर की परीक्षाएं आज से। लखनऊ विश्वविद्यालय की बीएड तृतीय सेमेस्टर दिसंबर 2021 की परीक्षाएं गुरुवार से शुरू हो रही हैं। बीएड परीक्षा के लिए लखनऊ विश्वविद्यालय समेत 30 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जहां कोविड प्रोटोकॉल के पालन के साथ परीक्षाएं संचालित की जाएंगी। बीएड तृतीय सेमेस्टर की परीक्षाएं 5 मार्च, 9 मार्च और 11 मार्च को सुबह 9 बजे से 12 बजे की पाली में होंगी। परीक्षा नियंत्रक विद्यानंद त्रिपाठी ने सभी केंद्रों को परीक्षाएं शुचितापूर्ण कराने के साथ ही कोविड गाइडलाइन के पालन के निर्देश जारी किए हैं। बीएड तीसरे सेमेस्टर की परीक्षा 3 दिन में पूरी की जा रही है। तो आप देख लीजिए, बीएड तीसरे सेमेस्टर की परीक्षाएं जो है वो शुरू हो रही हैं, तो आप लोग इसको ध्यान से देख लीजिए। चलिए वहीं पर अब हम बात करते हैं एक बड़ी अपडेट के बारे में। नौकरियों में बढ़ाएंगे 3 साल की आयु सीमा, अखिलेश यादव जी ने कहा है। जैसा कि आपको पता है कि इस समय जो है भर्तियों को लेकर के विभिन्न रैलियों में, फिर चाहे वो भाजपा कैंडिडेट हो, चाहे वो सपा कैंडिडेट हो, आम आदमी पार्टी हो, कांग्रेस हो, सभी की तरफ से जो है एक नया नया चीज जो है देखने को मिलता है। ऐसे में जो है 3 साल की आयु सीमा बढ़ाने की बात अखिलेश यादव जी ने की है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बुधवार को 5 विधानसभा क्षेत्रों के प्रत्याशियों के समर्थन में ताबड़तोड़ जनसभाएं की। जमुनिया में आयोजित सभा में उन्होंने कहा कि सपा नौजवानों का भविष्य बनाने का काम करेगी। कोरोना में नौजवानों का 3 साल का समय बर्बाद हुआ है, जिससे इनकी उम्र सीमा बढ़ गई है। सपा की सरकार बनी तो सरकारी नौकरियों की उम्र सीमा में 3 साल की छूट दी जाएगी। इसके लिए दिल्ली बात करके फौज की भर्ती में भी यह छूट दिलाई जाएगी। ठीक है, तो यहां पर एक बड़ी अपडेट जो है आ रही है और ये जरूरी भी है। हालांकि भले ही ये जो बयान है वो चुनावी रैलियों में हो रहा है, लेकिन ये जो है ग्राउंड लेवल पर भी इसकी काफी ज्यादा जरूरत है, क्योंकि 3 साल से कोई भर्तियां नहीं आई, ना तो पुलिस की भर्ती आ रही है, ना ही आर्मी फौज की भर्ती आ रही है, ना कोई विभाग में ऐसी भर्ती आ रही जिसमें छात्रों को मदद मिल सके। अभी यूपीएसआई कांस्टेबल में भी छात्रों को जो है छूट के लिए हाई कोर्ट तक जाना पड़ा, लेकिन वहां से भी कोई राहत नहीं हुआ। तो ये एक बड़ी अपडेट है। ठीक है, चलिए वहीं पर हम बात करते हैं अगली अपडेट को लेकर के जो आई है, assistant professor भर्ती में पीएचडी की वेटेज पॉलिसी पर जवाब तलब। हाईकोर्ट ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय में assistant professor की भर्ती में पीएचडी के लिए वेटेज पॉलिसी की 28 सितंबर 2021 की अधिसूचना को लेकर दाखिला याचिका, दाखिल याचिका पर यूजीसी व इलाहाबाद विश्वविद्यालय सहित अन्य विपक्षियों से जवाब मांगा है। यह आदेश न्यायमूर्ति राजीव जोशी ने अजीत कुमार राय की याचिका पर दिया है। याचिका में 28 सितंबर 2021 की अधिसूचना को रद्द करने की मांग की गई है। कहा गया है कि याची 24 अक्टूबर 2021 को इलाहाबाद विश्वविद्यालय के शारीरिक शिक्षा विभाग में सहायक प्रोफेसर के पद पर नियुक्त के लिए आवेदन किया था। कोविड 19 महामारी के मद्देनजर पीएचडी के अनिवार्य अनिवार्य योग्यता को लागू करने की तिथि बढ़ा दी गई है। 1 जुलाई 2021 से लागू होने वाले बाध्यकारी उपबंध को 1 जुलाई 2023 तक बढ़ा दिया गया है और इस संबंध में संशोधन 11 अक्टूबर 2021।
के राजपत्र में पहले ही अधिसूचित कर दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं assistant professor की जो भर्ती होती है उसमें पीएचडी को जो वेटेज मिलता है उसको लेकर के जवाब तलब यहाँ पर किया गया है। आप लोगों जिसके लिए भी ये न्यूज इंपॉर्टेंट है आप स्क्रीनशॉट लेकर इसको आराम से आप पढ़ सकते हैं। चलिए अब वही बात करते हैं pcs pre को लेकर के, जिसकी उत्तर कुंजी जो है जारी कर दी गई है। पीसीएस 2019-20 की उत्तर कुंजी जारी न होने से नाराज अभ्यर्थियों ने दाखिल की थी याचिका। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2019 और 20 की उत्तर कुंजी बुधवार को एक साथ जारी कर दी है। परीक्षा संपन्न होने के कई साल बीत जाने के बाद भी उत्तर कुंजी जारी न किए जाने से नाराज छात्र कोर्ट चले गए थे। हाई कोर्ट ने इस मसले पर आयोग से हलफनामा मांगा तो बुधवार को आयोग ने दोनों वर्षों की उत्तर कुंजी जारी कर दी है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 की परीक्षा की प्रारंभिक परीक्षा 15 दिसंबर 2019 को प्रदेश के 19 जिलों में आयोजित कराई थी। प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम दो साल पहले 17 फरवरी 2020 को जारी किया गया था, जबकि 11 अक्टूबर 2020 को आयोजित पीसीएस 2020 की प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम नवंबर 2020 को जारी हुआ था। आयोग ने इन दोनों भर्तियों का अंतिम चयन परिणाम क्रमशः 17 फरवरी 2021 और 12 अप्रैल 2021 को जारी किया था। उत्तर कुंजी और आंसर शीट को लेकर प्रतियोगी छात्र रश्मि मिश्रा ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। इस मसले की सुनवाई चल रही है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक का कहना है कि उत्तर कुंजी के जारी करने में तकनीकी व्यवधान के कारण कुछ विलंब हुआ है। ठीक है, ये चीजें आप यहाँ पर देख लीजिएगा। और पीसीएस 2019 में 13 और 2020 में हटाए गए आठ प्रश्न, ये भी एक बड़ी अपडेट है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2019 प्रारंभिक परीक्षा के दोनों प्रश्न पत्रों से तेरह तो पीसीएस 2020 से और आठ प्रश्न डिलीट कर दिए। पीसीएस 2019 में सामान्य अध्ययन के प्रथम प्रश्न पत्र में 150 प्रश्नों में से आठ प्रश्न तो सीसेट के द्वितीय प्रश्न पत्र में 100 प्रश्नों में से पांच प्रश्नों को डिलीट किया गया है। वहीं पीसीएस 2020 में सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र से पांच तो सीसेट के द्वितीय प्रश्न पत्र से तीन प्रश्नों को डिलीट किया गया है। सामान्य अध्ययन के प्रथम प्रश्न पत्र में मेरिट बनती है, जबकि सीसेट में तैंतीस प्रश्न जो है प्रश्न क्वालिफाइंग होता है। तो ये चीजें देख लीजिए, ये भी एक बड़ी अपडेट है। वहीं पर अगर हम gic prawakta की बात करते हैं तो उसको लेकर के भी एक अपडेट है। gic prawakta मुख्य परीक्षा के प्रवेश पत्र जारी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से बुधवार को राजकीय इंटर कॉलेज में प्रवक्ता भर्ती परीक्षा 2020 की 13 मार्च से प्रस्तावित परीक्षा के प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं। प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार मिश्रा के अनुसार मुख्य परीक्षा 13 मार्च को प्रयागराज और लखनऊ के केंद्रों में होंगी। तो आप सभी लोग जो भी gic prawakta की जो मेंस की जो तैयारी कर रहे हैं वो सभी लोग अपना जो है एडमिट कार्ड जारी कर सकते हैं और 13 मार्च को इसका पेपर होने वाला है। ठीक है, बाकी इसमें सारी चीजें लिखी है कि पंद्रह हजार छियालीस अभ्यर्थी इनके मुख्य परीक्षा में सम्मिलित हो जाएंगे और पहली बार जो है राजकीय इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता पदों पर भर्ती जो है प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के माध्यम से कराई जा रही है। अभी तक साक्षात्कार के माध्यम से सीधी भर्ती होती थी। जीआईसी में 16 विषयों में प्रवक्ता के चौदह सौ तिहत्तर पदों के लिए होने वाली भर्ती में पुरुष वर्गों के नौ सौ इक्यानवे और महिला वर्ग के चार सौ बयासी पद हैं। तो आप इसको देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट अपडेट है। चलिए, तो इतनी सारी अपडेट जो है आज की मॉर्निंग अपडेट में थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जरूर कमेंट करके बताइए कि आपको मॉर्निंग अपडेट कैसी लगती है, क्या आपको सारी न्यूज मिल जाती है या नहीं मिल जाती है। ठीक है, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।